हेलो विल्कम बैक यहाँ पर है आज मेरे पास रेडमी का नोट 13 5G फोन इस फोन का आज मैं चार्जिंग टेस्ट करने वाला हूं 0-100% चार्ज करते हैं और बताते हैं कितना दिर में यह जो फोन है कंप्लीट चार्ज हो जाता है बॉक्स के अंदर गाइस 33 वाट का चार्जिं होना स्टार्ट हो चुका है और इसी के साथ यहां पर अभी stop watch on कर लेता है यह देखें और यहां पर time पदा चलेगा कितना दिर में कितना time हो रहा है heat की बात करें तो room temperature आप देख सकते है 21 है और phone की heat की बात करें तो front से 23 और back से यहां पर 24 देखने को मिल जाता है तो सबसे और हमसी का बैटरी कर बैटरे मिलता है तो सबसे पहले यहां पर चेक करते हैं हृँप्तीन में यहां पर आप देख firm चार्ज सकतेOS चो चार्ज करते हैं तो चार्ज जो है 73 परसंट चार्ज हो जाता है और जो टंप्रेचर है वह आप देख सकते हैं 21 है रूम का और फोन का फ्रॉंट से यहां पर 35 देखने को मिल जाता है और बैक की बात करें तो यहां पर 36 है तो कुछ टैम वेट करने के बाद टोटल वन आवर कंप्लीट हो जाता है और वन आवर कंप्लीट होते ही यहां पर आप देख सकते हैं 92 परसंट चार्ज रहता है फोन में तो गैस आपको अगर यह वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लिस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर अगर न्यू आए हैं तो फिर चैनल को सब्सक्राइब करके बि तो टेमप्रेचर 100% होते होते आपका लो होते जाएगा ओके फोन को और थोड़ा चार्ज करने के बाद लगभग 12 मेट और चार्ज करने के बाद फोन जो है पूरा 100% चार्ज हो जाता है टोटल टाइम आप देख सकते हैं 1 hour 12 मेट यहां पे लगता है इस फोन को चार्ज हो तो ज्यादा दुस्तों हीट नहीं होता है और थन्ट का मौसा में है तो ज्यादा हीट होगा भी नहीं गर्मी में दोस्तों आपको 40 तक एबरेज मिल सकता है बाकी दोस्तों आपको यह वीडियो चल लगए चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और आपके पास अगर यह फोन ह डाइक्ट भोल्ट पाता है इसलिए हीट होता है तो आज के लिए पर इतना ही मिलता है नेक्ट वीडियो में थैंक्यू जय हिंद